खबरें जिनसे हैं आपको सरोकार। U P ground breaking ceremony, C M Yogi ने लिया जायजा, अधिकारियों को दिए कई दिशानिर्देश। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ground breaking ceremony चार जी बी सी चार को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के प्रस्तावित कार्यक्रम के तहत शनिवार को इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान पहुंचे। इस दौरान उन्होंने अधिकारियों से जी बी सी चार को लेकर की जा रही तैयारियों का जायजा लिया और उन्हें आवश्यक दिशा निर्देश दिए। सी एम योगी ने खास तौर पर प्रधानमंत्री समेत अन्य वी I P मेहमानों और निवेशकों के आवागमन सुविधाओं के बारे में अधिकारियों से जानकारी ली। उन्होंने मुख्य हॉल और मंच का निरीक्षण किया। सरकारी प्रवक्ता ने बताया कि पिछले वर्ष दस से बारह फरवरी के मध्य ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट का आयोजन हुआ था। तेलंगाना के आदिवासी मेले मेदाराम जथारा के लिए चलेंगी विशेष ट्रेन। रेल मंत्रालय ने इक्कीस फरवरी से तेलंगाना के मुलुगु जिले में शुरू होने वाले प्रसिद्ध आदिवासी मेला सम्मक्का सरक्का मेदारम जथारा के लिए विशेष ट्रेनों की व्यवस्था की है। केंद्रीय पर्यटन और संस्कृति मंत्री जी किशन रेड्डी ने घोषणा की कि ट्रेनें इक्कीस से चौबीस फरवरी तक संचालित की जाएंगी। ये ट्रेनें तेलंगाना के विभिन्न स्थानों से भक्तों को द्विवार्षिक कार्यक्रम के लिए मेदाराम जाने में सुविधा प्रदान करेंगी। ये ट्रेनें सिकंदराबाद, हैदराबाद, सिरपुर कागजनगर, बेल्लमपल्ली, मंचेरियल, रामागुंडम, पेद्दापल्ली, जम्मीकुंटा, भोंगिर, जनगांव, घनपुर, कामारेड्डी, मनोहराबाद, मेडचल, अलेर और अन्य स्थानों समेत प्रमुख केंद्रों तक कनेक्टिविटी प्रदान करेंगी। congress को एक और झटका, अब कमलनाथ और उनके बेटे नकुलनाथ थामेंगे भाजपा का दामन। लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस की तैयारी कर रही congress को लगातार झटके मिल रहे हैं। एक तरफ देश में अपनी पार्टी की जमीन मजबूत करने के लिए भारत जोड़ो न्याय यात्रा लेकर निकले राहुल गांधी के इस कार्यक्रम के बीच महाराष्ट्र से congress के सी एम रह चुके अशोक चव्हाण ने भाजपा का दामन थाम लिया। वहीं अब congress के लिए झटके की खबर मध्य प्रदेश से आ रही है, जहां congress के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ और उनके बेटे नकुलनाथ congress का दामन छोड़कर भाजपा के साथ आ सकते हैं। कमलनाथ के congress छोड़ने की अटकलें पिछले कई दिनों से लगाई जा रही थी। उनके बारे में कहा जा रहा था कि वह congress आलाकमान से नाराज चल रहे हैं।
ऐसे में सोशल media से प्राप्त खबरों की माने तो राहुल गांधी की न्याय यात्रा के मध्य प्रदेश पहुंचने से पहले ही पार्टी को यह बड़ा झटका लगने वाला है। दिल्ली के जखीरा फ्लाईओवर के पास मालगाड़ी के दस डिब्बे पटरी से उतरे। दिल्ली में शनिवार को पटेल नगर द्याबस्ती सेक्शन पर मालगाड़ी के दस डिब्बे पटरी से उतर गए। घटना शहर के जखीरा फ्लाईओवर के पास हुई है। ट्रैक के पास कुछ लोगों के हताहत होने की खबर मिल रही थी। रेलवे के D C P K P S Malhotra ने ट्रैक पर किसी व्यक्ति के हताहत होने की संभावना से इनकार नहीं किया है। रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। बताया जाता है कि सुबह ग्यारह बजकर बयालीस मिनट बजे के आसपास फायर ब्रिगेड को मालगाड़ी के दुर्घटनाग्रस्त होने की सूचना मिली थी। इसके बाद मौके पर लोकल पुलिस, फायर ब्रिगेड के अधिकारी और रेलवे अधिकारी पहुंच गए। मालगाड़ी के दस डब्बे पलटे हुए हैं। अधिकारियों और कर्मचारियों ने राहत बचाव का कार्य शुरू कर दिया है। मालगाड़ी में लोहे की शीट के रोल लदे थे। पटरी पर किसी के फंसे होने की संभावना से राहत बचाव में लगे कर्मियों ने पूरी तरह इनकार नहीं किया है। अभी राहत बचाव कार्य जारी है। बी एन टी की खास पेशकश।